Hello listener, recording club app पर आप सबका स्वागत है। तीन February 2023 के द हिंदू विश्लेषण के साथ। पहली जो खबर है, दरअसल वो एक एडिटोरियल है जो द हिंदू में प्रकाशित हुआ और वो लद्दाख में वर्तमान जो परिस्थितियाँ हैं उस पर वो एडिटोरियल है। तो पहले उसकी चर्चा कर लेते हैं। दरअसल लद्दाख 5 अगस्त 2019 को एक यूनियन टेरिटरी के रूप में कार्व आउट हुआ, वो बाद में उसका नोटिफिकेशन नवंबर में आया। तो असल में क्या हुआ कि जम्मू एंड कश्मीर में जब अनुच्छेद 370 को निष्प्रभावी किया गया तो जम्मू कश्मीर को दो केंद्र शासित प्रदेशों में बांटा गया। उसमें एक तो जम्मू कश्मीर स्वयं और दूसरा लद्दाख। लद्दाख जो है वो पहले जम्मू कश्मीर का हिस्सा हुआ करता था। अब इससे हुआ क्या कि लद्दाख में अब ये मांग उठने लगी है लगातार कि लद्दाख को छठी अनुसूची, जो भारतीय संविधान की छठी अनुसूची है, उसमें शामिल किया जाए। दरअसल छठी अनुसूची जो है वो भारतीय संविधान के अनुच्छेद 244 के तहत संविधान में प्रावधान करती है। छठी अनुसूची असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम, ये चार राज्यों में लागू होती है। इन चार राज्यों के अलावा बाकी जो राज्य हैं वो पांचवी अनुसूची में आ सकते हैं। छठी में केवल ये चार राज्य हैं। तो अब ये जो चार राज्य हैं, इनमें क्या होता है कि जो आदिवासी क्षेत्र है, उन आदिवासी क्षेत्रों में अलग से आ, कुछ स्वायत्तता दी जाती है। जैसे मैं कुछ उदाहरण दूँगा और उसके बाद फिर मैं लद्दाख वाले इशू पर आऊँगा। देखो, होता क्या है कि छठी अनुसूची में जिन इलाकों को या जिन ट्राइबल एरियाज को रखा जाता है, वहाँ स्वायत्तता दी जाती है और वहाँ पर डिस्ट्रिक्ट काउंसिल बनती है। डिस्ट्रिक्ट लेवल की जो काउंसिल है वो बनाई जाती है। डिस्ट्रिक्ट लेवल की काउंसिल से मतलब है कि जिला परिषदें होती हैं वहाँ अलग तरीके की, और वो जिला परिषदें जो होती हैं उनके पास विधायी, कार्यपालिका, न्यायिक और वित्तीय तमाम शक्तियाँ होती है। मतलब वो बहुत ज्यादा स्वायत्त होती हैं। अब क्योंकि ये प्रावधान असम, मेघालय, मिजोरम और त्रिपुरा में ही लागू होते हैं, तो वहाँ दरअसल जो डिस्ट्रिक्ट काउंसिल्स बनाई जाती हैं वो एक ट्राइबल डिस्ट्रिक्ट में बनती है। और अगर किसी डिस्ट्रिक्ट में एक से ज्यादा ट्राइबल लोग रहते हैं, यानी एक से ज्यादा जनजातियाँ निवास करती है, तो वहाँ पर एक से ज्यादा रीजनल काउंसिल्स भी बन सकते हैं, ठीक है, यानी क्षेत्रीय परिषदें बन सकती हैं। अब असल में आदिवासी समुदाय को स्वायत्तता देने के लिए इन क्षेत्रों में छठी अनुसूची है और इसमें क्या-क्या प्रावधान है। एक तो विधायी प्रावधान अगर देखें तो मतलब जो डिस्ट्रिक्ट काउंसिल्स है, ये जो जिला परिषदें हैं, इनको कानून बनाने की शक्ति मिली हुई है। मतलब ये अपने लिए कानून बना सकते हैं। आ, वो कानून हालाँकि राज्यपाल जब तक उनको अनुमति नहीं दे तब तक लागू नहीं होता, लेकिन कानून बना सकती हैं, ठीक है, ये डिस्ट्रिक्ट काउंसिल्स। इसके अलावा ये डिस्ट्रिक्ट काउंसिल्स जो हैं वो किन किन विषयों पर कानून बना सकती है। एक तो जमीन हो गई, कैनाल का वाटर यानी नहर का पानी हो गया, वन हो गया, गाँव का प्रशासन हो गया।
इसके अलावा विवाह हो गया, तलाक हो गया, ज़मीन जायदाद का उत्तराधिकार हो गया तो इन सभी मामलों पर जो है डिस्ट्रिक्ट काउंसिल कानून बना सकती है। इसके अलावा डिस्ट्रिक्ट काउंसिल जो है वो उसके पास एग्जीक्यूटिव पावर भी होते हैं, कार्यपालिका शक्तियाँ भी होती है, जिसमें वो प्राथमिक विद्यालय, डिस्पेंसरी खोल सकती हैं, मार्केट्स वगैरह या जो पशु है उनके लिए तालाब की व्यवस्था करना, ये सारे काम भी जो है वो डिस्ट्रिक्ट काउंसिल करवा सकती हैं। इसके अलावा डिस्ट्रिक्ट काउंसिल सड़कें बनवा सकती हैं, सड़क परिवहन की व्यवस्था कर सकती हैं, ठीक है। प्राथमिक जो स्कूल्स हैं, प्राथमिक विद्यालय, उनमें कौन सी भाषा चलेगी और पढ़ाई किस भाषा में कराई जाएगी, उसका भी निर्णय ले सकती है। तो ये उनकी कार्यपालिका शक्ति होती है। इसके अलावा उनके पास कुछ न्यायिक शक्तियाँ भी होती है, जैसे डिस्ट्रिक्ट काउंसिल जो होती है वो डिस्ट्रिक्ट काउंसिल कोर्ट बना सकती है। तो जो डिस्ट्रिक्ट काउंसिल कोर्ट्स होती हैं वो तभी काम करती है जब किसी वाद में सभी पार्टियाँ या सभी पक्ष जो है वो वो अनुसूचित जनजाति से हो, तभी ये डिस्ट्रिक्ट काउंसिल में जाएगा मामला, डिस्ट्रिक्ट काउंसिल की कोर्ट में, ठीक है। लेकिन डिस्ट्रिक्ट काउंसिल की कोर्ट में वो मामले नहीं चलाए जा सकते जिनमें अपराध की सजा पाँच साल या उससे ज़्यादा की हो, या फिर जिसमें डेथ पेनल्टी दी जाती हो, मृत्युदंड होता हो, तो उनको छोड़कर बाकी सारे मामले डिस्ट्रिक्ट काउंसिल की कोर्ट में चलाए जा सकते हैं उन इलाकों में जहाँ छठी अनुसूची के प्रावधान लागू होते हैं। अब उसके बाद अपील जो होती है डिस्ट्रिक्ट काउंसिल कोर्ट की, वो हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में हो सकती है, इसके अलावा और कहीं नहीं हो सकती। बीच में किसी जिला अदालत में आप अपील नहीं कर सकते। वित्तीय शक्तियों में कहें तो उनके पास अपना खुद का बजट बनाने की शक्तियाँ होती है डिस्ट्रिक्ट काउंसिल के पास। इसके अलावा वो वाहनों पर, प्रॉपर्टीज़ पर, ज़मीन पर, इन पर टैक्स वगैरह भी लगा सकते हैं। तो इस तरह के कुछ वित्तीय शक्तियाँ भी उनके पास होती है। अब लद्दाख में ये मांग उठ रही है, अभी जो रेमन मैग्सेसे अवार्ड विनर है सोनम वांगचुक, वो ये चाहते हैं कि छठी अनुसूची में लद्दाख को भी शामिल कर लिया जाए उन चार राज्यों के अलावा। अगर ये मांग के लिए वो अब एक तरह से फास्ट पर बैठे हैं, अनशन कर रहे हैं। अब लद्दाख दरअसल क्या हुआ कि पहले तो चलो लद्दाख में क्या था कि राजनीतिक सत्ता भी थी, क्यों? क्योंकि जम्मू कश्मीर में आता था और वहाँ जम्मू कश्मीर में पॉलिटिकल गवर्नमेंट हुआ करती थी, राजनीतिक सरकार होती थी। अब जब संघ शासित प्रदेश बन गया है तो वहाँ होता है लेफ्टिनेंट गवर्नर और वो ब्यूरोक्रेट्स होते हैं। तो लद्दाख में पिछले कुछ दिनों से जो इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव है कारगिल काउंसिल के या लेह काउंसिल के, इसके अलावा जो जनता है वहाँ की और जो ब्यूरोक्रेसी है, उनके बीच में आपस में टकराव की स्थितियाँ बन रही है। अब जब उनके बीच आपस में टकराव की स्थितियाँ बन रही हैं तो अब वो चाहते हैं कि इसको छठी अनुसूची में शामिल करके और उनको स्वायत्तता दे दी जाए ताकि ब्यूरोक्रेसी से थोड़ा सा छुटकारा उन्हें मिले, इस तरह का वो सोचते हैं। लेकिन लद्दाख में भी ऐसा नहीं कि सब एक जैसा सोचते हैं। भाई लद्दाख चाहता तो था कि हमको यूटी बनाया जाए, स्पेशली लद्दाख की जो बुद्धिस्ट पॉपुलेशन थी वो हमेशा से चाहती थी कि भाई उन्हें यूटी बनाया जाए, यूनियन टेरिटरी बनाया जाए। लेकिन कारगिल जो है वो ये चाहता है कि उनको दोबारा जम्मू कश्मीर में शामिल कर लिया जाए। कारगिल का ओपिनियन ये आ रहा है और लेह वाले चाहते हैं कि नहीं नहीं हमें यूटी ही रहने दिया जाए। अब कारगिल में जो एक पॉलिटिकल फ्रंट बना वो Kargil democratic alliance, Kargil democratic alliance में नेशनल कॉन्फ्रेंस, कांग्रेस और जो शिया मुस्लिम आउटफिट्स है वहाँ पर वो एक साथ आ गए। उधर दूसरी तरफ़ लेह में भी एक गठबंधन बना जिसका नाम है लेह एपेक्स बॉडी, लेब जिसको कहते हैं, और उसके जो अध्यक्ष है वो थुमसुंग थुमस्तान छेवांग है जो कि भारतीय जनता पार्टी के नेता है और पहले वहाँ पर एमपी भी रह चुके हैं। ठीक है, तो अब लेब और केडीए, ये यानी लेह एपेक्स बॉडी और आपकी जो कारगिल डेमोक्रेटिक अलायंस है, ये आपस में अब एक दूसरे के साथ मिले हुए हैं, कह रहे हैं कि भाई देखो सुनो, हम आपस में मिलके काम करते हैं और अब हमारी कुछ मांगे हैं, चार पाँच मांगे सरकार वो हमसे मान ले। पहली मांग तो वो ये कर रहे हैं कि हमें छठी अनुसूची में शामिल कर लिया जाए, यानी लद्दाख को छठी अनुसूची में डालो। दूसरा, लेह और कारगिल के लिए अलग अलग लोकसभा सीट होनी चाहिए। अभी क्या पूरे लद्दाख के लिए केवल एक ही लोकसभा सीट है। उसके अलावा वो कह रहे हैं कि हमें जो है वो जॉब में रिजर्वेशन मिलना चाहिए, ठीक है, जॉब में उनको रिजर्वेशन चाहिए। और चौथी उनकी डिमांड अब यह है कि अब हमें यूनियन टेरिटरी नहीं रहना, हमें केंद्र शासित प्रदेश नहीं रहना, अब हमें तो पूरे राज्य का दर्जा मिलना चाहिए, यानी लद्दाख को पूर्ण राज्य बना दिया जाए। द हिंदू के इस एडिटोरियल में आगे ये भी कहा गया है कि भाई पिछले 2020 में स्पेशली लद्दाख में चाइना ने घुसपैठ की है और भारत के लिए जो लद्दाख है वो एक सामरिक दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण क्षेत्र है। तो ऐसी स्थिति में सरकार को जो है वो लद्दाख के लोगों के साथ बातचीत करनी चाहिए और उनके जो जायज मांगे हैं उन पर विचार करके उनको पूरा करना चाहिए। हालाँकि जो केंद्र सरकार है उसने दो बार समितियाँ भी बनाई है और दूसरी समिति जो बनी थी वो नित्यानंद राय जो कि भारत के गृह राज्य मंत्री उनकी अध्यक्षता में भी बनी थी, लेकिन उस समिति ने कोई खास मतलब ब्रेक थ्रू उनको मिल नहीं पाया। ऐसा कह सकते हैं कि उस समिति ने लोगों को ज्यादा नाराज किया है। तो इस वजह से भी, क्योंकि उनके पास कोई खास मैंडेट था नहीं, वो लद्दाख के लोगों की कुछ ज्यादा सुन नहीं पाते या सकते थे, क्योंकि ऐसा कोई मैंडेट कमेटी के पास नहीं था। तो ये एक इश्यू है जो लद्दाख में चल रहा है और जिस पर मुझे इंटरेस्टिंग एडिटोरियल लगा तो जो आपके साथ साझा किया। अगला इंटरेस्टिंग जो आर्टिकल है वो इन इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने 31 जनवरी 2023 को एक वार्निंग, एक चेतावनी दी थी, कहा कि जो विश्व का व्यापार है, ग्लोबल ट्रेड है, वैश्विक व्यापार, वो अब 5.4 प्रतिशत से उसकी जो वृद्धि दर है वो 2.4 हो जाएगी।
अब आर्टिकल ये कह रहा है कि ये तो और आशावादी बात है मतलब इससे और निराश होने की ज़रूरत नहीं। क्यों? क्योंकि तो उससे भी कम हो सकती थी। भाई, विश्व में इतनी उथल पुथल मची हुई है, रूस और यूक्रेन का युद्ध चल रहा है, कोविड 19 के अलग अलग वेरिएंट आ रहे हैं तो ऐसी स्थिति में जब उथल पुथल भरा विश्व है तो 2.4 प्रतिशत रह रही है तो भी ठीक ही है मतलब कोई ज़्यादा बुरी बात नहीं है। लेकिन जो ये आर्टिकल है, इसका पूरा फोकस है दक्षिण एशिया पर, कि दक्षिण एशिया कैसे जो है विश्व में वृद्धि को बरकरार रख सकता है, किस तरह से दक्षिण एशिया एक इमर्जिंग एक उभरता हुआ क्षेत्र हो सकता है विश्व व्यापार में। देखिए एक्चुअली आईएमएफ ने एक, एक पेपर पब्लिश किया है। आईएमएफ ने पब्लिक जो जो पेपर पब्लिश किया है वो एक किताब में किया और उस पेपर का नाम रखा है South Asia path to resilient growth. उसमें क्या कहा गया है कि देखो साउथ एशिया और ईस्ट एशिया के साथ के बीच में एक अच्छा व्यापार चल रहा है। दक्षिण एशिया में कौन कौन से देश आते हैं? भारत आता है, पाकिस्तान आता है, बांग्लादेश आता है, नेपाल आता है, भूटान आता है, फिर आपका श्रीलंका, मालदीव्स, अफ़गानिस्तान, ये दक्षिण एशियाई देश है। उसी तरह ईस्ट एशिया ईस्ट एशिया यानी पूर्वी एशिया में किसको आप गिन सकते हैं? जापान को गिन लो ये आपके साउथ कोरिया को गिन लो, दक्षिण कोरिया जो। और इसके अलावा एशिया के दूसरे जो आसियान के देश हो गए, आपके इंडोनेशिया, थाईलैंड में ये वगैरह वगैरह, बीच में चीन और ताइवान भी आ जाते हैं। तो दक्षिण एशिया का इनके साथ अच्छा डायनेमिक चल रहा है मतलब बेहतरीन व्यापार ये कर रहे हैं 1990 से लेकर अब तक। ऐसा कहते हैं कि 1990 से 2018 तक दक्षिण एशिया और पूर्वी एशिया के बीच में 332 बिलियन डॉलर तक का व्यापार बढ़ा है मतलब जो 500 बिलियन डॉलर तक हो सकता है। एक बिलियन डॉलर करीब 8000 करोड़ का होता है तो उस हिसाब से कैलकुलेट कर लो। 1990 से 10 2018 तक ये 10 फ़ीसदी की रफ्तार से बढ़ता रहा है। आप सोचिए मर्केंटाइज एक्सपोर्ट जो ट्रेड होता है मतलब वस्तुओं का जो व्यापार होता है, वो बढ़ रहा है, ठीक है, लगातार। इसके अलावा जो एफटीएस होते हैं, फ्री ट्रेड एग्रीमेंट होते हैं मतलब मुक्त मुक्त व्यापार समझौते होते हैं अलग अलग देशों के बीच में, जिसमें देश जो है एक दूसरे को कुछ रियायतें देते हैं कि भाई हम तुम पर कस्टम ड्यूटी नहीं लगाएँगे या ये वाले माल पर हम टैक्स नहीं लगाएँगे और इसके बदले में तुम हमें ये देना तो दो देशों के बीच में मुक्त व्यापार होता रहता है। एफटीएस पर एक विस्तार से बात करने की आवश्यकता है कि वो होते क्या है, लेकिन आप इतना समझिए कि मुक्त व्यापार समझौते जो है वो बढ़ जाएँगे। अलग अलग देशों के बीच में जो दक्षिण एशियाई और पूर्वी एशियाई देशों के बीच में मुक्त व्यापार समझौतों की संख्या तीस हो जाएगी आने वाले समय में। इसके अलावा कोविड नाइन्टीन के बाद जो रिकवरी आ रही है उसमें भी एशिया बहुत बेहतरीन प्रदर्शन कर रहा है। मतलब एशिया की रिकवरी बाकी विश्व के मुकाबले बेहतर है। तो अब क्या है ना, ये आर्टिकल आगे कुछ आर्ग्यूज करता है। आर्टिकल आगे कहता है कि भाई, लेकिन कुछ सुधारों की ज़रूरत है। अगर साउथ एशिया को अपनी बढ़त बनाए रखनी है तो कुछ तो सुधार करने पड़ेंगे। अगर वो सुधार कर लेता है तो फिर कोई भी पछाड़ नहीं पाएगा। तो क्या सुधार है, उनको वन बाय वन समझते हैं।
पहला टैक्स जो पहला जो सुधार है वो टैक्स से रिलेटेड सुधार करना है। मतलब क्या है कि देखिए, जो साउथ एशिया की जो इकोनॉमीज हैं अर्थव्यवस्थाएँ हैं, उन्होंने क्या किया है कि 2008 के बाद जो वैश्विक वित्तीय क्राइसिस आया था, ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस के बाद अपनी अर्थव्यवस्थाओं में टैरिफ और नॉन टैरिफ बैरियर्स को बढ़ा दिया था। टैरिफ और नॉन टैरिफ बैरियर्स क्या होते हैं? मतलब जैसे एक देश से दूसरे देश में अगर कोई सामान आता है तो दूसरे देश का सामान अपने देश में लाने से रोकने के लिए सरकारें जो है कुछ कदम उठाती हैं। तो पहले तो टैरिफ बैरियर टैरिफ बैरियर क्या होते हैं कि मतलब दूसरे देश के सामान पर इतना टैक्स लगा दो कि वो अपने देश में महँगा हो जाए। मान लो जो, मान लो कि भारत को चीन से कोई वस्तु आ रही है और उसके आयात को रोक तो सकते नहीं है क्योंकि हमारे यहाँ वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की ट्रीटीज है तो आप सीधा सीधा किसी के सामान को रोक नहीं पाते, उसके बहुत सारे नियम कानून बने हुए हैं। तो उसका एक तरीका है कि टैरिफ बैरियर लगा दो मतलब इतना महँगा कर दो, उस पर कस्टम ड्यूटी लगा दो कि वो इतना महँगा हो जाए कि घरेलू मार्केट में वो बिके ही नहीं। तो जब भारत में वो चाइना का सामान बिकेगा ही नहीं तो चाइना भेजेगा क्यों? ये तो हो गया टैरिफ बैरियर, ये एक एग्जाम्पल के तौर पर। दूसरा होता है non tariff barrier. Non tariff barrier क्या होता है कि आप कुछ ऐसे मापदंड तय कर दो कि उन मापदंडों पर अगर कोई सामान खरा नहीं उतरता है तो फिर उस सामान का हम आयात नहीं करेंगे। जैसे कि कोई क्वालिटी चेक लगा दो या कोई इस तरह की पैकेजिंग का नियम बना दो कि पैकेजिंग ऐसी होनी चाहिए वगैरह वगैरह तो बहुत सारे नियम हो सकते हैं। मतलब इसमें कोई एक्सप्लेन करने जैसा कुछ नहीं है कि क्या क्या हो सकते हैं, लेकिन कोशिश ये कि, कि टैक्स लगाए बिना भी रोका जा सकता है। तो कहा यह जा रहा है कि टैक्स रिफॉर्म करो, ये जो बेरी टैक्स बैरियर है इसको दूर करो, नॉन टैरिफ बैरियर है इसको दूर करो, कम करो इनको, ताकि और लेकिन इतना कम भी मत कर दो कि गवर्नमेंट का रेवेन्यू ना आए, थोड़ा कम करो ताकि रैशनल लगे, एकदम रीजनेबल, तार्किक लगे। दूसरा सुधार जो इसमें सुझाया गया वो ये है कि जो विशेष आर्थिक क्षेत्र है उनकी कार्य प्रणाली को सुधारना होगा। विशेष आर्थिक क्षेत्र दरअसल हर देश में बनाए जाते हैं जहाँ पर एक क्षेत्र निर्धारित कर दिया जाता है जिसमें आर्थिक जो नियम कानून होते हैं वो अलग होते हैं। मतलब जैसे हमारे देश में अगर कहीं सेज बनता है तो कुछ समय के लिए टैक्स नहीं लगता और विशेष जो है वो क्लस्टरिंग होती है, वहाँ विशेष इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया जाता है कंपनियों के लिए उस पर्टिकुलर एरिया में, तो इस तरह से सेज बनाए जाते हैं। तो हमारे देश में जैसे कोची हो गया या पाकिस्तान का ग्वादर हो गया, बांग्लादेश का मीर सराई हो गया, श्रीलंका में हम्बनटोटा है, तो इनमें क्या है कि करीब 600 से ज्यादा इन सब में मिलाकर सेज बने हैं, विशेष आर्थिक क्षेत्र बने हैं। अब बना तो दिए लेकिन उनकी फंक्शनिंग को और बेहतर करना, उनके प्रोसेसेस को अच्छा करना, उनका आउटकम अच्छा करना है, वहाँ तकनीक देनी है। मतलब जहाँ ये कंपनियाँ आएँगी वहाँ आपको बेहतर प्रौद्योगिकी उपलब्ध करवाओ। जो हमारे देश के श्रमिक हैं वो इतने कुशल होने चाहिए कि वहाँ काम कर सके, तो अच्छा मानव पूंजी भी हो। इसके अलावा वहाँ फाइव जी इंटरनेट मिले, क्योंकि कंपनियाँ हैं तो इंटरनेट की जरूरत पड़ेगी, इलेक्ट्रिसिटी, क्योंकि प्रोडक्शन के लिए इलेक्ट्रिसिटी का बहुत ज्यादा जरूरत पड़ता है, तो इलेक्ट्रिसिटी भी मिले। इसके अलावा जो मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी होती है, किसी भी देश की अर्थव्यवस्था में अस्थिरता नहीं होनी चाहिए, क्योंकि आज क्या हो रहा है और कल क्या हो जाएगा, इस डर में निवेशक पैसा नहीं लगाते। तो किसी भी देश की जो नीतियाँ होती हैं या जो स्थिरता होती है, आर्थिक स्थिरता, वो बहुत ज़रूरी है किसी भी देश में, तभी पूंजी और कभी, तभी कोई निवेश करेगा। अगर देश में स्थिरता नहीं है आर्थिक तौर पे कि कल का पता नहीं, कल क्या हो जाए, ऐसी स्थिति में जैसे श्रीलंका में जो हाल हुआ, वो हम सब जानते हैं किस तरह से वहाँ आर्थिक समस्याएँ, चुनौतियाँ आई। इसके अलावा राजनीतिक स्टेबिलिटी भी ज़रूरी है। राजनीतिक स्थिरता क्यों ज़रूरी है? क्योंकि अलग अलग अगर देश में, किसी देश में अगर बार बार सत्ता परिवर्तन होता है तो सत्ता के साथ साथ नीतियों का परिवर्तन भी होता है, कार्यक्रमों का परिवर्तन भी होता है। आर्थिक नीतियाँ अलग अलग पार्टी की अलग अलग होती है। तो हमेशा जो निवेशक होता है वो डर, डरता है, भय में रहता है कि भाई यहाँ राजनीतिक अस्थिरता है। दूसरा, राजनीतिक अस्थिरता की वजह से कानूनी समस्या भी पैदा होती है, कानून व्यवस्था की समस्या भी पैदा हो जाती है और बहुत दिक्कतें आती है। तो इस तरह से सेज की जो विशेष आर्थिक क्षेत्र है उसकी फंक्शनिंग को सुधारने के लिए ये कुछ काम भी ज़रूरी है। इसके अलावा जो अगला सुझाव इसमें दिया गया है वो मुक्त व्यापार समझौते का है। मुक्त व्यापार समझौते, जैसा मैंने बताया कि दो देशों के बीच में या संगठनों के बीच में होता है, जिसमें tariff barrier, non tariff barrier इनको हटाया जाता है और कोशिश की जाती है कि कुछ ऐसे एग्रीमेंट साइन किए जाए जिससे दोनों देशों के बीच में आसानी से व्यापार हो सके। उन दो देशों के बीच में अलग नियम होते हैं व्यापार के, और बाकी दुनिया के साथ जब वो व्यापार करते हैं तो थोड़े अलग नियम होते हैं। तो हर देश के साथ उस हिसाब से नियम बनाए जाते हैं कि कस्टम ड्यूटी कितनी लगेगी और कस्टम चेक्स कितने होंगे वगैरह वगैरह। तो ये थोड़ा कॉम्प्लेक्स सा इशू है। तो मुक्त व्यापार समझौते पर काम करना अब शुरू करना चाहिए साउथ एशिया के देशों को, ये इसमें सुझाव दिया गया। इसमें कहा कि फिर बाद में क्या होगा कि RCEP, regional comprehensive economic partnership नाम की जो एक मुक्त व्यापार संधि है, जिसमें बहुत सारे देश सम्मिलित हैं, जिसमें खासकर आसियान के ज्यादातर देश शामिल हैं, तो और चीन भी आई थिंक उसमें शामिल है। तो इस तरह से वो सब मिलकर एक, सारे देश मिलकर एक ही समझौता करने पर लगे हुए हैं ताकि सब देश आपस में एक दूसरे के साथ व्यापार कर सके। सब आरसीईपी के मेंबर्स हो जाएँगे तो आपस में व्यापार कर सकेंगे। भारत ने दरअसल 2019 में मना कर दिया था, कहा कि नहीं नहीं हम आरसीईपी के सदस्य अब नहीं रहेंगे। क्यों? उसका कारण था वो तो इन भारत की कुछ चिंताएँ थी, जैसे कि ओरिजिन वाला मामला था कि अगर कोई सामान जो है वो आ, किसी किस देश से आ, आता है और अगर उसकी रीरूटिंग हो जाती है किसी दूसरे देश से, तो फिर क्या उसको कस्टम्स में छूट या बाकी चीजें, बाकी लाभ मिलेंगे कि नहीं मिलेंगे। मसलन भारत की चिंता थी कि मान लो कल को चीन जो है उसको हम छूट नहीं दे रहे, लेकिन वो अपना सामान बांग्लादेश भेज दे और बांग्लादेश वाले चीन का सामान भारत भेज दे, तो बांग्लादेश तो कह सकता है हम तो आरसीईपी के मेंबर है तो हमें तो छूट मिलनी चाहिए, लेकिन असल में तो वो चीन का सामान होगा ना। तो आरसीईपी में रूल्स ऑफ ओरिजिन कि कहाँ से सामान आया है उसको लेकर क्लैरिटी नहीं थी और और भी बहुत से इश्यूज थे, उस वजह से भारत बाहर आ गया था। लेकिन इस आर्टिकल में ये कहा गया है कि भाई भारत जो है वो कोशिश करे कि दोबारा से, क्योंकि भारत के दरवाजे खुले हुए हैं और आरसीईपी में आ जाए, और जब भारत अगर आरसीईपी में आ जाएगा तो पूरा दक्षिण एशिया जो है वो एनकरेज होगा, वो प्रोत्साहित होगा इसमें आने के लिए।
उसके बाद अगला जो सुझाव इसमें दिया गया वो ये है कि क्योंकि सार्क जो है, दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन, जिसमें भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश नेपाल, भूटान, मालदीव, श्रीलंका, अफ़गानिस्तान, ये सब सदस्य हैं, लेकिन इनकी तो आपस में अब शिखर वार्ताएँ हो नहीं रही है। ना ही सार्क ढंग से काम कर रहा है। क्यों? क्योंकि भारत और पाकिस्तान के बीच में झंझट, उसके अलावा भारत, नेपाल का भी कुछ कुछ कभी कभी रूठना मनाना चलता रहता है, ठीक है। अफ़गानिस्तान में तालिबान आ गया तो इतनी इंस्टेबिलिटी चल रही है, श्रीलंका में क्राइसिस आ रखा है, ठीक है। तो और मालदीव में भी सत्ता और विपक्ष के बीच में अस्थिरता का माहौल है तो कुल मिलाकर ये कि सार्क का तो कुछ हो नहीं रहा। तो भारत क्या है उसके बदले में बीमस्टेक पर फोकस कर रहा है। बीमस्टेक जो है Bay of Bengal initiative for multi sectoral economic technical cooperation है, टेक्निकल इकोनॉमिक कोऑपरेशन। तो उसमें क्या होता है कि ये बंगाल की खाड़ी से लगे जितने भी देश है, भारत हो गया, बांग्लादेश हो गया, म्यांमार हो गया, इस तरह के जो देश है, थाईलैंड वाईलैंड, इन सबके साथ मिलकर भारत जो है वो एक नई ग्रुपिंग को रिवाइव करने की कोशिश कर रहा है। बीमस्टेक बना तो बहुत पहले से ही था, लेकिन कोशिश ये हो रही है कि सार्क की जगह भारत बीमस्टेक पर फोकस कर रहा है और अगर बीमस्टेक में जो छोटे छोटे देश हैं उनमें कैपेसिटी बिल्डिंग की जाए, बीमस्टेक का अपना एफटीए जो काफी टाइम से अटका पड़ा है, अगर वो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट, वो मुक्त व्यापार समझौता हो जाए तो तो फिर बात ही क्या, मतलब इन चीजों पर फोकस करना है। और छोटे देशों के अंदर वो आर्थिक जो कैपेसिटी बिल्डिंग होती है, क्षमता निर्माण, उसको करने की कोशिश की जाए तो हो सकता है संभव हो कि बीमस्टेक रिवाइव होने से साउथ एशिया को मजबूती मिले। साउथ एशिया और क्योंकि उसमें ईस्ट एशिया के भी कुछ देश हैं बीमस्टेक में, तो मजबूती मिलेगी। इसमें फिर आगे ये भी कहा है कि मान लो कि दक्षिण एशिया और पूर्वी एशिया के बीच में थोड़ा गैप है, भौगोलिक रूप से दूरी है, तो उसके उसमें ये हो सकता है कि भाई कुछ जियोपॉलिटिकल इश्यूज आ जाएं, भू राजनीतिक परिस्थितियां ऐसी बन जाएं कि आप जो है वो साउथ एशिया और ईस्ट एशिया को ब्रॉडर सेंस में ना देखो, अगर उसको इतना वृहद ना देखो, तब भी जो है शुरुआत जो हो सकती है वो दक्षिण एशिया और दक्षिण पूर्व एशिया से हो सकती है। मतलब दक्षिण एशिया और दक्षिण पूर्व एशिया आपस में अपने व्यापार को बढ़ाना शुरू करे और धीरे धीरे वो फिर पूर्वी एशिया तक भी फैल जाए। देखिए भूगोल की दृष्टि से अगर देखें तो दक्षिण एशिया के पूर्वी इलाके में दक्षिण पूर्व एशिया पड़ता है, मतलब ऐसे कह सकते हो कि मैप में राइट हैंड साइड पर आपका पूरा आसियान कंट्रीज आ जाती हैं, ठीक है। तो भारत जो है वो दक्षिण एशिया का सबसे बड़ा देश भी है और जी ट्वेंटी का भी अध्यक्ष भी है। तो ऐसी स्थिति में भारत के ऊपर ये रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है और भारत के पास अपॉर्चुनिटी भी है कि वो दक्षिण एशिया और दक्षिण पूर्व एशिया और दक्षिण एशिया और दक्षिण और जो पूर्वी एशिया है उनके बीच के व्यापार को बढ़ावा देने के लिए और एशिया में व्यापार को बढ़ावा देने में काम कर सकता है। तो ये उसका पूरा क्रक्स है इस पूरे आर्टिकल का।
इसके अलावा दो खबरें ऐसी हैं जो मुझे लगती है परीक्षा की दृष्टि से उपयोगी है तो उन पर बात कर सकते हैं। एक तो सुप्रीम कोर्ट ने एक याचिका खारिज कर दी। सुप्रीम कोर्ट में अश्विनी उपाध्याय ने एक याचिका लगाई थी कि जो दो लोकसभा या दो विधानसभा कॉन्स्टिट्यूएंसी से जो लोग लड़ते हैं एक साथ एक ही चुनाव को, उस पर रोक लगाई जाए। दरअसल देखिए, भारतीय संविधान में चुनाव की व्यवस्था दी गई है। अनुच्छेद 324 में कहा गया है कि चुनाव आयोग जो है वो चुनाव कराएगा, निष्पक्ष और स्वतंत्र, ठीक है। लेकिन चुनाव से संबंधित सारे प्रावधान संविधान में नहीं लिखे गए हैं, ठीक है। चुनाव की जितनी भी बारीकियाँ हैं वो एक कानून में लिखी गई है जिसका नाम है जनप्रतिनिधित्व कानून उन्नीस सौ इक्यावन। उसमें एक धारा है सैंतीस। धारा सैंतीस में यह प्रावधान है कि कोई व्यक्ति एक साथ अगर चुनाव हो रहा है, जैसे आम चुनाव हो रहा है या फिर एक साथ बहुत सारे उपचुनाव हो रहे हैं, तो वो दो सीटों से एक साथ चुनाव लड़ सकता है। आप लोगों को ध्यान होगा जैसे नरेंद्र मोदी जी ने 2014 में वाराणसी और वडोदरा दो सीटों से एक साथ चुनाव लड़ा, दोनों जीती। उसी तरह राहुल गांधी ने एक साथ दो सीटों से चुनाव लड़ा 2019 में वायनाड और अमेठी से, ठीक है, एक जीती एक हारी। अब मुलायम सिंह यादव ने भी 2014 में दो सीटों से चुनाव लड़ा था, ओके। ऐसे बहुत से उदाहरण अटल बिहारी वाजपेयी जी ने तीन सीटों से भी चुनाव लड़ा हुआ है। तो कहानी का सार यह है कि जब दो सीटों पर चुनाव एक साथ कोई लड़ता है तो दो सीट से अगर जीत जाए तो, तो फिर वो एक ही सीट रिटेन कर सकता है और एक सीट पर उपचुनाव कराना पड़ता है। तो इससे एक्स्ट्रा खर्चा लगता है सरकार का, चुनाव आयोग को पैसा देना पड़ता है और जो वहाँ की जनता होती है उसको छह महीने बाद दोबारा से अपना सांसद या विधायक चुनना पड़ता है। क्यों? क्योंकि दो सीटों से चुनाव लड़ा गया था, एक सीट तो खाली करनी ही है, क्योंकि संविधान में यह भी प्रावधान है कि कोई भी व्यक्ति एक साथ दो सीट से सांसद नहीं रह सकता या फिर एक साथ लोकसभा और विधानसभा का विधायक और सांसद नहीं हो सकता, मतलब दो सदनों में एक साथ भी नहीं रह सकते। तो कुल मिलाकर आपको एक सीट वेकेंट करनी ही पड़ेगी। अब ऐसी परिस्थिति में आ, सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि क्योंकि ये राजनीतिक मामला है और राजनीतिक लोकतंत्र से जुड़ा हुआ मामला है और एक नीतिगत मामला भी है, तो इसका निर्णय संसद करेगी, सुप्रीम कोर्ट नहीं करेगी। यह कहकर सुप्रीम कोर्ट ने इसे खारिज कर दिया। तो आपके लिए परीक्षा उपयोगी यह है कि दो सीटों से अधिकतम चुनाव लड़ सकते हैं, इसके अलावा एक बार में, उसके अलावा धारा सैंतीस, उसको आपको याद रखना, जनप्रतिनिधित्व कानून उन्नीस सौ इक्यावन की। अब अगली खबर जो है वो दरअसल उत्तराखंड से रिलेटेड है। उत्तराखंड में एक शहर है मसूरी। मसूरी में दरअसल ये कंसर्न्स उठाए जा रहे हैं, चिंता उठाई जा रही है कि जैसा जोशीमठ में हो रहा है, कि जैसे जोशीमठ में घरों में दरारें पड़ गई और घर दरकने लगे हैं, वहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर वीक होता जा रहा है, तो जो इस तरह की बातें जोशीमठ में हो रही है उससे ही सेम टू सेम मिलती जुलती चीजें मसूरी में भी देखने को मिल सकती है। इसको लेकर एक रिपोर्ट आई थी वर्ष 2001 में, जो वहाँ पर मसूरी में एक लाल बहादुर शास्त्री नेशनल एकेडमी ऑफ़ एडमिनिस्ट्रेशन है, लबासना जिसको कहते हैं, जहाँ पर आईएएस अधिकारियों की ट्रेनिंग होती है तो उसने एक रिपोर्ट बनाई थी कि मसूरी जो है 2001 में के बाद वहाँ पर कोई कंस्ट्रक्शन नहीं हो सकता। मतलब अब उसकी धारणीय क्षमता केयरिंग कैपेसिटी खत्म हो गई है। तो जब उसकी धारणीय क्षमता खत्म हो गई, नया कोई कंस्ट्रक्शन हो नहीं सकता तो कंस्ट्रक्शन हो रहा है वीक है मामला थोड़ा सा। तो NGT national green tribunal national green tribunal एक न्यायालय होता है, अर्ध न्यायिक संस्था होती है, जो कि पर्यावरण से जुड़े हुए मामलों को देखती है, उससे जुड़े हुए मामले वही सुनती है। तो नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने एक सुओ मोटो केस सुनना शुरू कर दिया है और यह आदेश दिया है उत्तराखंड सरकार को कि आप एक समिति बनाओ और मसूरी के धारणीय क्षमता के बारे में जाँच करो और मसूरी के पर्यावरण को कैसे और बेहतर कर सकते हैं और मसूरी में क्या विनाश हो सकता है। अगर कंस्ट्रक्शन हो, अगर उसकी लिमिट खत्म हो चुकी तो नए कंस्ट्रक्शन नहीं होने चाहिए और अगर पुराने कंस्ट्रक्शन जो जर्जर हो गए हैं, पुरानी जो इमारतें जर्जर हो गई है, उनको कैसे सेफगार्ड किया जा सके, उनकी कैसे सुरक्षा की जा सके, उस पर रिपोर्ट बनाओ। उसके अलावा एनजीटी ने भी एक नो मेंबर की एक समिति बना दी जिसका अध्यक्ष उत्तराखंड के मुख्य सचिव को बनाया। आप सब ये बात जानते हैं कि जोशीमठ में हाल में क्या हुआ उस पर मुझे विस्तार से कुछ बताने की ज़रूरत नहीं है, पर मसूरी में भी ऐसा ना हो, इसको ध्यान में रखते हुए ये सोचा जा रहा है कि पहले ही स्टडी करा ली जाए, स्टडी करा लिया जाने के बाद जो भी रिपोर्ट आए, जो उसका निष्कर्ष आए, उस हिसाब से सरकार कार्रवाई करे और अगर नए निर्माणों पर रोक लगानी है तो नए निर्माणों पर रोक भी लगे। अगली खबर का संबंध है एशियाई काला भालू से। दरअसल द हिंदू में एक खबर छपी है कि कश्मीर के अंदर पिछले 20 सालों में दो आक्रमण किए हैं एशियाई काले भालू ने। ये एशियाई काला भालू जो है वो वैसे एक्चुअली विश्व में कहीं भी हमले नहीं करता, आक्रमण नहीं करता, लेकिन कश्मीर में लोगों पर कर रहा है। पिछले 20 सालों में ऐसा हुआ है। 114 हमले तो ऐसे थे जिसमें लोगों की मौत हो गई और करीब करीब 2200 से अधिक मामले 95 परसेंट मामले ऐसे थे जहाँ लोगों को चोटें भी लगी है। एक आध परसेंट मामला ऐसा रहा जिसमें आप देखो तो लोगों को परमानेंट डिसेबिलिटी भी हुई है, मतलब वो हमेशा के लिए निशक्त हो गए। अब ये एशियाई काला भालू ऐसा करता क्यों है, क्यों अटैक कर रहा है, तो उसके पीछे दो तीन कारण दिए गए। पहला तो ये कि क्योंकि एशियाई काले भालू का जो प्राकृतिक आवास है उसको अब समाप्त किया जा रहा है और लगभग ये हर बार जब भी हम मानव और पशुओं के बीच में संकट या टकराव की स्थिति को देखते हैं, कंफ्लिक्ट देखते हैं, जब जब जैसे हाथी और मानव का भी होता है, शेर और या फिर जो शेर की प्रजाति से जुड़े हुए लियोपर्ड या टाइगर वगैरह, इनका भी ह्यूमन के साथ कंफ्लिक्ट होता है। तो इसमें कॉमन ग्राउंड ये है कि उनके नेचुरल हैबिटेट्स को, उनके प्राकृतिक पर्यावासों को हम लोग खत्म कर रहे हैं। ठीक है, उसकी जगह कश्मीर में क्या हो रहा है कि जहाँ भालू रहता था वहाँ हमने गार्डन्स और कैट्स बना दिए हैं, यानी उद्यान वगैरह बन गए हैं, या लोगों ने खेती करना शुरू कर दिया है। तो भाई फिर ज़ाहिर सी बात है जब आप वहाँ जाओगे उनके क्षेत्र में उद्यान बनाओगे, खेत होगा, तो भालू तो वहाँ आएगा ही और वो अटैक करता है। ठीक है, दूसरा कारण क्या है कि भारत और पाकिस्तान की सीमा के बीच में लगी हुई फेंसिंग, बाड़ाबंदी हुई है, तारबंदी कर रखी है, तो भालू इधर से उधर जा नहीं सकता, तो भालू का जो रास्ता है वो ब्लॉक हो गया। अब भालू का रास्ता ब्लॉक हुआ तो भालू जो है वो जनता के बीच आ जाता है, ठीक है, यहाँ आकर अटैक करता है। एक तो ये कारण भी है। दूसरा, एक तीसरा कारण ये भी है कि उद्यान और जो ये खेत वगैरह है, इनमें क्या फ्रूट, फल वगैरह उगते हैं, नट्स वगैरह उगते हैं, और भालू को पसंद है भाई फ्रूट, तो भालू फ्रूट खाने आ जाता है, तो इसलिए भी अटैक कर देता है। अमूमन जुलाई से लेकर नवंबर तक जो है वो ज्यादा अटैक्स होते हैं, और नवंबर से के बाद अगर आप कहो दिसंबर से मार्च तक, क्योंकि भालू सोता है तो वो ज्यादा अटैक नहीं करता, कुल मिलाकर ये है। तो ये माना गया है, ये एक इंटरेस्टिंग सी रिपोर्ट है, तो मैंने सोचा ये भी शेयर कर दूं आपके साथ। तो आज इतना ही, फिर कल चार February के विशेष विश्लेषण के साथ दोबारा मिलेंगे द हिंदू में। आ, मेरा उद्देश्य सिर्फ ये है और RecordingClub का मानना भी यही है कि आप लोगों के पास पूरा द हिंदू नहीं हम पहुंचा सकते हिंदी में, क्योंकि उसका कारण ये है कि द हिंदू में राजनीतिक समाचार भी होते हैं, आर्थिक समाचार भी होते हैं, तो द हिंदू की रीडिंग अलग चीज है, लेकिन द हिंदू का जो विश्लेषण है परीक्षा उपयोगी खबरों का ही होना चाहिए। इसलिए पूरे 18 या 20 पेज को न पढ़कर केवल उनके जो परीक्षा उपयोगी आर्टिकल्स हैं उनका ही विश्लेषण हो तो वो परीक्षा में आपके काम आएंगे। इसलिए संभवतः जब आप द हिंदू को दोबारा पढ़े तो आप सोच सकते हैं कि कुछ खबरें मिसिंग है, तो वो इसलिए है क्योंकि अधिकांश खबरें राजनीतिक होती है या फिर स्थानीय प्रवृत्ति की होती हैं, तो स्थानीय प्रकृति की खबरें और राजनीतिक खबरें परीक्षा उपयोगी नहीं होती हैं और इस वजह से उन्हें छोड़ दिया गया। और जिन मामलों पर गहनता से विचार करने की जरूरत है, जिन खबरों पर हमें सोचने की जरूरत है, उन खबरों को इसमें शामिल किया जा रहा है। तो आपकी वो परेशानी भी दूर हो जाती है कि पूरा द हिंदू पढ़ने की जरूरत ही खत्म, पूरा द हिंदू नहीं पढ़ना पड़ेगा, सिर्फ परीक्षा उपयोगी खबरें चुनना भी आप लोगों के लिए अगर पॉसिबल नहीं है तो वो भी हम कर ही रहे हैं। तो इसलिए द हिंदू का सार संग्रह आपके उस काम आएगा परीक्षा की बेहतर तैयारी के लिए।